हेलो गाइज, वेलकम तो सम्सिंग फुडी चैनल, माई नेम इस पूजा, आज हम बहुत टेस्टी और स्पाइसी मिसल पाव बनाने वाले हैं, तो चलिये चलते हैं, इसे लगने वाली चीजों की तरफ, एक टेबल स्पून नमक, तीन टेबल स्पून ओल, एक कटोरी फरसान, एक कटोरी मत्की, एक कटा टमाटर, एक कटा प्याज, दो लाल मिर्च, करी लीव, एक टेबल स्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट, लाल मिर्च, हल्दी पावडर, आमचूर बावडर, गरम मसाला, प्यास लसुन मसाला, धनिया पावडर और राई, हमने तेल अच्छे से गरम कर लिया है, अब हम इसमें खोड़ी राई डालेंगे, लाल मिर्च, करी लीब, प्यास, प्यास को हमें अच्छे से बूलना है, अब हम इसमें एक टेबल स्पून जिंजर गार्लिक पेस डालेंगे, प्यास अच्छे से बूलने के बाद, अब हम इसमें एक टेबल स्पून लाद मिर्च ज़ा लेंगे, और खोड़ी सी हल्वी, अब हम इसमें टमाटर डालेंगे, हमारे टमाटर अच्छे से पक चुके है, अब हम इसमें मटकी डालेंगे, और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, दो से तीन मिनिट इसे कम आज पे पकने देना है, दो से तीन मिनिट इसे अच्छे से पकने के बाद हम इसमें एक से देड़ गलास पानी अड़ करेंगे, हमें इसको पतला बनाना है, अब हम इसे बोईल कर लेंगे, थोड़ा उबलने के बाद हम इसमें एक टेबल स्पून धन्या पाउडर डालेंगे, एक टेबल स्पून प्यास लसन मसाला, एक टेबल स्पून गरम मसाला, और आदा टेबल स्पून आमचूर पाउडर, अब हम इसे दस मिनिट तक अच्छे से पकने देखें, अब हम इसमें नमक डालेंगे, दस मिनिट के बाद आप देख सकते हैं, हमारी मिसर रेड़ी हो चुकी है, अब हम इसे गार्निश करेंगे, इसके उपर परसांड डालेंगे, प्यास डालेंगे, फिर इसके उपर हम मिसाल की ग्रेवी डालेंगे, अब यह मिसर आने के लिए रड़ी, ऐसी टेस्टी रेसिपी इसके लिए हमारे चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए, और आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी यह लाइक और कमेंट करके जरूर बताईए, थांक यूू।